Hello friends, no economics जानिए अर्थशास्त्र में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे world bank के बारे में। दोस्तों, अक्सर एग्जाम्स में world bank, IMF, WTO और इसी तरह की कई अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के बारे में सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए हमें इन संस्थाओं से जुड़े फैक्ट्स और ये कैसे काम करती हैं उसके बारे में थोड़ी जानकारी जरूर रखनी चाहिए। और इसी क्रम में मैंने IMF यानी कि international monetary fund के ऊपर वीडियो बनाया है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं world bank के बारे में। दोस्तों, ibrd यानी कि International Bank for Reconstruction and Development और IMF यानी कि international monetary fund दो ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं जिनका निर्माण एक साथ जुलाई 1944 में ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के दौरान हुआ था। इसलिए ibrd और IMF को ब्रेटन वुड्स ट्विंस भी कहा जाता है। जुलाई 1944 में अमेरिका के न्यू हैम्पशायर स्टेट के ब्रेटन वुड्स नाम की जगह पर 44 देशों के प्रतिनिधियों ने IMF और ibrd के निर्माण से जुड़े फ्रेमवर्क पर सिग्नेचर किया। ये 44 देश, जिसमें भारत का भी प्रतिनिधित्व था, IMF के साथ साथ ibrd के भी संस्थापक सदस्य कहे गए। ibrd ने ऑफिशियली 25 जून 1946 से काम करना शुरू किया। दोस्तों, जहां IMF का फोकस इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम में स्टेबिलिटी लाना था, वहीं ibrd का फोकस सेकेंड वर्ल्ड वार में तबाह हुए देशों को रिबिल्ड करने के लिए, उनका पुनर्निर्माण करने के लिए और सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए लोन और गारंटी के रूप में फंड की व्यवस्था करना था। दोस्तों, बाद में ibrd और ida यानी कि इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी, जिसकी स्थापना 1960 में विकासशील और गरीब देशों को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए लोन देने के लिए की गई थी, इन दोनों को सम्मिलित रूप में यानी कि ibrd और ida को सम्मिलित रूप में world bank का नाम दे दिया गया, जो आप world bank की वेबसाइट के होम बटन पर भी लिखा हुआ देख सकते हैं। दोस्तों, जब हम world bank कहते हैं तो वास्तव में हम ibrd और ida को सम्मिलित रूप में संबोधित कर रहे होते हैं। चलिए अब बात करते हैं world bank group के बारे में। world bank group पांच क्लोजली एसोसिएट संस्थाओं का समूह है। इस ग्रुप में ibrd यानी International Bank for Reconstruction and Development, ida यानी International Development Association, IFC, International Finance Corporation, miga, Multilateral Investment Guarantee Agency, icsid यानी International Centre for Settlement of Investment Dispute आते हैं।
दोस्तों, world bank के इन पांचों इंस्टीट्यूशंस के बारे में हम ब्रीफली आगे डिस्कस करेंगे। अब हमें world bank से जुड़े कुछ फैक्ट्स भी देख लेने चाहिए। World bank और world bank group में शामिल सभी सहयोगी संस्थाओं का हेडक्वार्टर IMF की ही तरह यूनाइटेड स्टेट की राजधानी वाशिंगटन डीसी में है। World bank का प्रेसिडेंट world bank group के सभी संस्थाओं का भी प्रेसिडेंट होता है। David R Malpass world bank के करंट प्रेसिडेंट हैं। ये world bank के थर्टींथ प्रेसिडेंट हैं। इन्होंने 9 अप्रैल 2019 से अगले पाँच साल के लिए world bank के प्रेसिडेंट का पदभार संभाला है। डेविड आर मालपास इससे पहले यूनाइटेड स्टेट के ट्रेजरी फॉर इंटरनेशनल अफेयर्स के अंडर सेक्रेटरी यानी कि अवर सचिव के रूप में काम कर चुके हैं। दोस्तों, world bank का प्रेसिडेंट हमेशा यूनाइटेड स्टेट से ही रहा है। हालाँकि यह कोई नियम नहीं है कि प्रेसिडेंट हमेशा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से ही रहे। World bank में वोटिंग पावर असल में तय करती है कि कौन से देश का व्यक्ति प्रेसिडेंट होगा। डेविड मालपास ने जिम योंग किम का स्थान लिया है, जो कि एक कोरियन मूल के अमेरिकी नागरिक थे। इस तरह से अब तक जितने भी world bank के फुल टाइम यानी कि थर्टींथ प्रेसिडेंट हुए हैं, सभी अमेरिकी नागरिक ही हैं। World bank एंड ग्रुप की जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं, उनका नाम पेनिलोपी कुजिनो गोल्डबर्ग है। इन्हें पेनी गोल्डबर्ग नाम से भी जाना जाता है। World bank ने 1947 में एज एन ibrd अपना पहला जनरल रिकंस्ट्रक्शन लोन यानी कि पुनर्निर्माण से संबंधित लोन फ्रांस, नीदरलैंड, डेनमार्क और लग्जमबर्ग को दिया था। इनमें सबसे बड़ा लाभार्थी फ्रांस था। IMF ने भी अपना पहला लोन फ्रांस को ही दिया था। World bank में करंटली 189 मेंबर कंट्रीज हैं। इसका सबसे नया मेंबर रिपब्लिक ऑफ नारू है। यह सेंट्रल पैसिफिक ओशन का एक छोटा सा आइसलैंड है। दोस्तों, world bank एक कोऑपरेटिव यानी कि सहकारी संस्था की तरह काम करता है। ये इसके सदस्य देशों द्वारा संचालित होता है। सभी सदस्य देशों का उस पर वोटिंग पावर द्वारा निर्धारित स्वामित्व का अधिकार होता है। ये सभी देश world bank में decision making, policy formation, financial और मेंबरशिप इशू पर अपनी राय दे सकते हैं। सदस्य देश world bank को बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स के माध्यम से गवर्न करते हैं। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में हर सदस्य देश से एक गवर्नर और एक अल्टरनेट गवर्नर होता है, यानी कि 189 कंट्रीज मेंबर हैं तो 189 गवर्नर होंगे और 189 अल्टरनेट गवर्नर होंगे।
हर देश का वित्त मंत्री यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर इसका गवर्नर होता है और देश के सेंट्रल बैंक का गवर्नर या उसके सिमिलर रैंक का कोई सीनियर ऑफिशियल इसका अल्टरनेट गवर्नर होता है। Currently Nirmala Sitharaman World Bank के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में as a governor from India chaired हैं और मिस्टर अतानु चक्रवर्ती जो कि वित्त मंत्रालय भारत सरकार में secretary of finance and economic affair हैं, वे अल्टरनेट गवर्नर हैं। नेक्स्ट है board of directors. World Bank group के वर्तमान बोर्ड में 25 डायरेक्टर हैं। इन 25 डायरेक्टर्स का चुनाव बोर्ड ऑफ गवर्नर्स अपने वोटिंग पावर के आधार पर करते हैं। चुने गए 25 डायरेक्टर्स में से एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर चुना जाता है, जिसे president of world bank appoint करता है, जो कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का चेयरमैन भी होता है। कोई भी देश जो world bank का सदस्य बनना चाहता है उसे ibrd के आर्टिकल ऑफ एग्रीमेंट के तहत पहले IMF की भी सदस्यता लेनी होती है। हालाँकि एक बात का ध्यान हमेशा रखिए कि IMF और world bank दो अलग-अलग संस्थाएं हैं, ये एक नहीं है। इन दोनों का फील्ड ऑफ ऑपरेशन अलग-अलग है और गवर्नेंस बॉडी भी अलग-अलग है। दोस्तों, world bank की सदस्यता लेते समय सभी सदस्य देश को वोट एलोकेट किए जाते हैं। कोई देश इस एलोकेटेड वोट से अधिक वोट भी सब्सक्राइब कर सकता है। हर एक्स्ट्रा वोट के लिए सदस्य देश को टोटल शेयर में से एक एक्स्ट्रा शेयर खरीदना पड़ता है। यहाँ one share for one vote का कॉन्सेप्ट है, यानी एक देश world bank की जिस संस्था में एक्स्ट्रा वोट चाहता है उसे उस संस्था में एक एक्स्ट्रा शेयर खरीदना पड़ता है। एक एक्स्ट्रा शेयर के बदले उसे एक एक्स्ट्रा वोट मिलता है। world bank के सभी एसोसिएट संस्था में किसी देश को अलग-अलग वोट खरीदने पड़ते हैं, यानी हर संस्था के अलग-अलग नंबर ऑफ शेयर होते हैं। जिसके पास जितना अधिक शेयर होगा, यानी कि टोटल कैपिटल में जिसकी हिस्सेदारी जितनी अधिक होगी, उसकी वोटिंग पावर उस संस्था में उतनी ही अधिक होगी। ibrd, ifc, ida और miga में सबसे अधिक voting power United State of America के पास है। दूसरा स्थान जापान का है। भारत ibrd और ida में वोटिंग पावर के मामले में सातवें नंबर पर है। चलिए अब बात करते हैं world bank group के सभी पांचों ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसमें पहला है ibrd यानी कि International Bank for Reconstruction and Development. यह world bank group की सबसे पुरानी संस्था है। 1944 में ब्रेटन वुड्स समझौते के बाद 1946 में इसने ऑफिशियली काम करना शुरू कर दिया था। ibrd आज दुनिया की सबसे बड़ी ऐसी कोऑपरेटिव संस्था है जिसके 189 कंट्रीज मेंबर हैं और जो रिकंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट के लिए, बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए upper middle income, middle income और लो इनकम वाले देशों को loan, guarantee, policy advisory service और रिस्क मैनेजमेंट जैसी सुविधा उपलब्ध कराती है।
लो इनकम कंट्रीज़ वैसी कंट्रीज़ हैं जिनकी GNI per capita first of July 2019 के world bank अल्टास मेथड के अनुसार 1025 डॉलर पर ईयर या उससे कम हो। और मिडिल इनकम कंट्रीज़ वैसी कंट्रीज़ हैं जिनकी GNI per capita income 1026 dollar per year या उससे अधिक और 3995 डॉलर पर ईयर तक हो। इसके बाद अपर मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं जिनकी पर कैपिटा इनकम 3996 डॉलर से 12,375 डॉलर के बीच है। और हाई इनकम देश वैसे देश हैं जो 12,376 डॉलर और उससे ऊपर की जीएनआई पर कैपिटा रखते हों। भारत की जीएनआई पर कैपिटा इनकम यानी कि ग्रोस नेशनल इनकम पर आधारित per capita income 2020 dollar per year है। चाइना जो हमारा पड़ोसी देश है जीएनआई पर कैपिटा के मामले में हमसे बहुत आगे है और जल्द ही यह हाई इनकम ग्रुप में शामिल हो जाएगा। चाइना की GNI per capita income 9470 dollar per year है। यह पिछले 10 साल में दोगुने से भी ज़्यादा बढ़ गया है। ibrd केवल middle income, upper middle income और उधार चुकाने योग्य यानी कि क्रेडिट वर्दी लोअर इनकम देशों को ही लोन देता है। ibrd का अधिकतर लोन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से ही जुड़ा हुआ होता है। ibrd में इंडिया की वोटिंग पावर टोटल वोट का तीन प्रतिशत है, जो कि तिहत्तर हज़ार छः सौ चौरानबे वोट के बराबर है। यूएसए के पास पंद्रह दशमलव छः सात प्रतिशत वोट हैं, जो कि कुल तीन लाख पचासी हज़ार दो सौ चौरानबे वोट के बराबर है। ibrd भारत में एसबीआई के साथ मिलकर सोलर एनर्जी को बढ़ावा देने के लिए सोलर पार्क बनाने में और 2022 तक सोलर एनर्जी की कैपेसिटी 100 गीगावाट तक ले जाने के लिए प्रयासरत है। ibrd ने इसके लिए भारत को 625 मिलियन डॉलर का लोन भी उपलब्ध कराया है। World bank ने इसे अपनी वेबसाइट के ibrd सेक्शन में ibrd एट वर्क नाम से भी पब्लिश किया है। अब बात करते हैं world bank की दूसरी महत्वपूर्ण सहयोगी संस्था ida यानी कि इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन के बारे में। इसकी स्थापना 1960 में की गई थी। दोस्तों, ida world bank की ऐसी संस्था है जिसका काम गरीब देशों की यानी कि लो इनकम वाले देशों की गरीबी दूर करने में मदद करना है। ida का लक्ष्य इसके सभी शेयर होल्डर्स यानी कि 173 सदस्य देशों को गरीबी दूर करने के लिए लोन और ग्रांट्स उपलब्ध कराना है, जिससे कि उन देशों में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने वाले प्रोग्राम्स चलाए जा सके, आर्थिक असमानता को दूर किया जा सके और लोगों के लिविंग कंडीशन को इम्प्रूव किया जा सके। इसके अलावे कई हेल्थ प्रोग्राम्स और एपिडेमिक यानी कि महामारी से लड़ने के लिए भी प्रोग्राम्स ida चलाती हैं।
ida द्वारा जो लोन दिया जाता है, उसे क्रेडिट कहा जाता है। ida को soft window of world bank भी कहा जाता है। इसे world bank का ओरिजिनल लेंडिंग आर्म कहकर भी कम्प्लीमेंट किया जाता है। दोस्तों ibrd और ida को सम्मिलित रूप में world bank कहा जाता है। इन दोनों संस्थाओं की स्टाफ और हेडक्वार्टर भी एक ही जगह पर है। किसी भी प्रोजेक्ट को इवेलुएट करने का स्टैंडर्ड और पर्पस भी दोनों का सेम है। ida सदस्य देशों को कंसेशनल टर्म पर लोन देती है, यानी कि ida क्रेडिट पर इंटरेस्ट ज़ीरो होता है या फिर बहुत कम इंटरेस्ट लिया जाता है। ज़्यादातर क्रेडिट्स 30 से 38 साल की लंबी अवधि वाले होते हैं, जिसमें 5 से 10 साल और ग्रेस पीरियड मिल जाता है। इसके अलावा ida सदस्य देशों को ग्रांट्स यानी कि अनुदान भी अपने माध्यम से दिलाती है। गरीब देशों को कर्ज से मुक्ति दिलाने के लिए एचआईपीसी इनिशिएटिव यानी कि heavily indebted poor countries initiative और एमडीआरआई यानी कि मल्टीलेटरल डेट रिलीफ इनिशिएटिव के तहत ग्रांट्स और फ्री इंटरेस्ट क्रेडिट उपलब्ध कराती है। वित्त वर्ष 2018-19 में ida ने 22 बिलियन डॉलर का कुल क्रेडिट गरीब देशों को उपलब्ध कराया है। इसमें 36 प्रतिशत ग्रांट्स यानी कि अनुदान के रूप में दिया गया है। ida ने 1960 से अपनी स्थापना से लेकर अब तक 113 देशों में करीब 375 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है। दोस्तों, ida अपना लोन या क्रेडिट उन्हीं देशों को देने में प्राथमिकता देता है जिनका जीएनआई पर कैपिटा 1175 डॉलर या उससे कम हो। यानी कायदे से 173 देशों में से केवल छिहत्तर देश ऐसे हैं जो इस श्रेणी में आते हैं। भारत इस श्रेणी में नहीं आता है, लेकिन साउथ एशिया से अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल और पाकिस्तान इसमें सम्मिलित हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि भारत को ida से लोन नहीं मिलता हो। भारत को भी ida से लोन मिलता है, लेकिन भारत को मिलने वाला लोन कम प्राथमिकता वाला लोन होता है। नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन है ifc यानी कि इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना ida की स्थापना से पहले जुलाई 1956 में हुई थी। इसे world bank का प्राइवेट आर्म भी कहा जाता है। इसके आज 184 कंट्रीज मेंबर हैं। ifc अपना फोकस डेवलपिंग कंट्रीज में प्राइवेट सेक्टर को लोन देने में, टेक्निकल सपोर्ट करने में, एसेट मैनेजमेंट सर्विस देने में, इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी देने में करती है। ifc से मिलने वाले कमर्शियल लोन का इंटरेस्ट तुलनात्मक रूप से कम होता है।
अगला ऑर्गेनाइजेशन है miga, यानी कि मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी। इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। आज 181 कंट्रीज़ इसके सदस्य हैं। miga एक ऐसी संस्था है जो सदस्य देशों में निवेश करने वाले विदेशी निवेशकों को खासकर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने पर उस देश में निवेश करने के नॉन कमर्शियल रिस्क के एवज में इंश्योरेंस और क्रेडिट इन्हांसमेंट गारंटी देती है। यानी कि miga यह सुनिश्चित करती है कि उसके सभी एक सौ इक्यासी सदस्य देशों में यदि कोई एफडीआई द्वारा इन्वेस्ट करता है तो उसे देश में मौजूद पॉलिटिकल रिस्क यानी कि अशांति, सत्ता परिवर्तन, आतंकवाद या गृह युद्ध और currency inconvertibility and transfer restriction में प्रॉब्लम आने जैसी स्थिति में इन्वेस्टमेंट डूबने पर इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा और पैसा रिइंबर्स कर दिया जाएगा। पब्लिक सेक्टर को miga से इंश्योरेंस लेने के लिए world bank के miga सेक्शन में जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ता है और अपने प्रोजेक्ट और कंपनी से जुड़े डिटेल देने पड़ते हैं। अगला ऑर्गेनाइजेशन है icsid यानी कि International Centre for Settlement of Investment Dispute. इसकी स्थापना 1966 में की गई थी। भारत world bank के सभी एसोसिएट ग्रुप का सदस्य है, केवल icsid का सदस्य नहीं है। icsid सदस्य देशों के बीच आपसी निवेश संबंधी विवादों को निपटाने का काम करती है। दोस्तों, world bank के बारे में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको world bank के बारे में कुछ ना कुछ नया जरूर जानने को मिला होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जब भी आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं, इससे हमें बड़ी प्रेरणा मिलती है नई वीडियो बनाने में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।